समर सीज़न आते ही हमें सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम स्वेटिंग की होती है। हमारे स्कैल्प में बहुत ज़्यादा ऑयलीनेस की प्रॉब्लम होती है, जिससे हमारे हेयर फॉल बढ़ते जाते हैं, डैंड्रफ की प्रॉब्लम होती जाती है और हमारे बाल बिल्कुल झड़ते जाते हैं, लोग गंजेपन के भी शिकार हो जाते हैं। तो आज ये रेमेडी, ये जो छोटी सी क्यूट सी आप रेमेडी देख रहे हो, ये चीज़ आपके बालों में बिल्कुल मैजिक की तरह काम करने वाली है। आपके हेयर्स बिल्कुल डबल हेयर ग्रोथ होंगे और आप पाओगे एक beautiful healthy long shiny hair. So hi guys, welcome back to my channel. मैं हूँ सिल्की और आप देख रहे हो Silky Beauty. सो चैनल पर न्यू हो तो जल्दी से मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, नोटिफिकेशन बेल को प्रेस करें और वीडियो अच्छी लगे तो एक लाइक ज़रूर करें। So without further delay let's get started. तो हमारी ये रेमेडी की स्टार इंग्रेडिएंट्स है ये onion. आपको करना क्या है गाइस, आपको आपके घर पे जो भी अनियंस पड़े हैं, चाहे वो रेड हो, पर्पल हो, जो भी onion हो वो आपको चाहिए। तो मैंने यहाँ पर प्याज को लिया है। गाइस आपने टीवी पे, मोबाइल्स पे बहुत ऐड देखी होगी कि ये वाली शैम्पू पे onion है, ये वाले रेमेडी पे onion यूज़ करा हुआ है। यहाँ पे हमने onion juice यूज़ करा तो हमारे हेयर्स डबल हेयर ग्रोथ हो गए, हमारे बालों का झड़ना बंद हो गया। पर क्या आपने कभी ये सोचा है कि क्या एक्चुअल में वो सारे केमिकल वाले प्रोडक्ट्स में onion की क्वांटिटी सही दी गई है? तो गाइस क्यों ना हम आज खुद से ही घर पर अपने हाथों से onion को इस तरह से यूज़ करके देखें कि हमारे बाल तो जड़ से मजबूत हो ही, साथ ही हम अपनी रेमेडीज़ को अच्छे से जान पाए कि एक्चुअल में हमने क्या यूज़ किया है अपने बालों के नरिशमेंट के लिए। तो गाइस मैंने यहाँ पर एक प्याज लिया है। मेरी हेयर लेंथ थोड़ी सी बड़ी है तो मैं उसके अकॉर्डिंग मुझे एक onion काफ़ी होते हैं। आप अपने हेयर लेंथ के अकॉर्डिंग क्वांटिटी कम और ज़्यादा करोगे। तो सबसे पहले करना क्या है, आप एक onion लोगे, उसे पिल करोगे, फिर आपको onion को अच्छे से ग्रेट करना है। गाइस आप चाहो तो इसे आप मिक्सर में ग्राइंड करके भी जूस निकाल सकते हो, पर मुझे ना वहाँ पे मिक्सर पे मैंने नहीं डाला क्योंकि उसमें थोड़ी सी आपको पानी ऐड करनी होती है जो मुझे चाहिए नहीं थी। तो इसलिए मैं यहाँ पर एक स्क्रैपर की हेल्प से इसे अच्छे से ग्रेट कर रही हूँ। प्याज के रस में भरपूर मात्रा में सल्फ़र होता है और सल्फ़र हमारे बालों के लिए बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है। सल्फ़र यूज़ करते हैं ना जब हम प्याज के रस को, तो ये हमारे स्कल्प में ब्लड सर्कुलेशन को प्रमोट करता है, जिससे हमारे हेयर्स पे ना आप जब इसे यूज़ करोगे ना गाइस, तो आप देखोगे कि आपके स्कैल्प में बेबी हेयर्स ग्रो कर रहे हैं, आपके बाल जड़ से मजबूत हो रहे हैं। और आप जो हेयर फॉल से परेशान हो ना और मार्केट के केमिकल वाले प्रोडक्ट्स के चक्कर में पड़े हो, फिर भी आपके हेयर ग्रोथ ही नहीं हो रही है, तो इन सारे झंझट से आप फ्री हो जाने वाले हो। ये चीज़ आपके बालों को ग्रो करेगी। आप डे बाय डेज देखोगे कि आपके हेयर ग्रो कर रहे हैं फाइनली। तो आप देख सकते हो मैंने एक onion के जूस को, एक onion को ग्रेट करा है और मैं उसके जूस को लेने वाली हूँ। तो मैंने एक स्ट्रेनर की हेल्प से इसे अच्छे से स्ट्रेन कर लिया है ताकि जो onion के ग्रैन्यूल्स हैं ना वो हमारे बालों पर अटक ना जाए। तो मैं तो भाई यहाँ पर अच्छे से onion के जूस को स्क्वीज़ करके निकाल चुकी हूँ। आप देख सकते हो कि कितनी ब्यूटीफुल सी एक पर्पल कलर की onion juice हमें मिल चुकी है। तो गाइस वीडियो आपको थोड़ी भी इंफॉर्मेटिव लग रही हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर करें। और onion juice से रिलेटेड आप जो भी इसमें इंक्वायरीज़ चाहते हो, आपके मन में जो भी क्वेरीज है आप प्लीज़ मुझे कमेंट करो, मैं आपको आंसर ज़रूर करूँगी। ये रेमेडी आपके हेयर फॉल को तो रोकेगी ही, साथ में आपके बाल बहुत तेज़ी से बढ़ने वाले हैं, क्योंकि आप चाहो तो आप गूगल पर अच्छे से इसके बारे में पढ़ सकते हो कि onion हमारे बालों के लिए कितना ज़्यादा फ़ायदेमंद है। नेक्स्ट इंग्रेडिएंट्स जो मैंने यहाँ पर लिया है वो है हमारे जिंजर यानी अदरक। आपको अदरक को भी अच्छे से ग्रेट करना है गाइस। मैंने पहले अदरक को अच्छे से क्लीन कर लिया है ताकि उसमें जो धूल मिट्टी है वो सारे निकल जाए और हमें एक अच्छी सी अदरक के रस को लेना है। तो मैं यहाँ पर जिंजर को स्क्रैपर की हेल्प से ग्रेट कर रही हूँ। अदरक का रस हेयर फॉल की प्रॉब्लम को कंट्रोल करता है। इसमें जिंक और मैग्नीशियम होता है जो हमारे बालों को, हमारे हेयर रूट्स को बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग बनाता है। आपके जितने भी ज़्यादा हेयर फॉल हो रहे हैं ना, ये सभी को बहुत फास्ट कंट्रोल करता है। तो गाइस आप देख सकते हो मैंने यहाँ पे जैसे onion को ग्रेट करके उसके जूस को निकाला था ना, सेम मैंने जिंजर को भी वही करा है। और आप देख सकते हो हमें कितनी प्यारी सी एक जिंजर के जूस को मैंने निकाला है। और ये दो चीज़ जो है ना गाइस, ये आपके बालों पे बिल्कुल मैजिक की तरह काम करेगी। तो मैं यहाँ पर onion juice और ginger juice को ले ली हूँ। अब इसे करना क्या है गाइस, इसमें एक ऐसी ज़बरदस्त इंग्रेडिएंट्स मिक्स करनी है जो आपके बालों के लिए बिल्कुल रामबाण होने वाली है। तो मैं यहाँ पर onion juice और ginger juice को ले ली हूँ और इसे मिक्स कर दिया है। वैसे तो आप चाहो आप ये दो चीज़ों को भी अपने बालों पर अप्लाई कर सकते हो। इससे आपके जो सफ़ेद बालों की प्रॉब्लम है ना, वो भी दूर हो जाएगी। पर यहाँ पर मैं एक और सुपर डुपर इंग्रेडिएंट्स मिक्स कर रही हूँ और वो है हमारी कैस्टर ऑयल। जी हाँ, मैंने यहाँ पर कैस्टर ऑयल का इस्तेमाल करा है। कैस्टर ऑयल जो होता है ना, ये आपके बाल कितने भी ज़्यादा झड़ रहे हो या फिर आप पूरे गंजे होते जा रहे हो, तो भी अगर आप कैस्टर ऑयल यूज़ करते हो ना इस तरह से, तो आपके स्कैल्प पे तो हंड्रेड परसेंट बाल आएंगे। तो देखो, मैं यहाँ पर आपको बस अभी बता रही हूँ कि आप चाहो तो एक कॉटन के हेल्प से भी आप अपने स्कैल्प पे इसे अप्लाई कर सकते हो ओवरनाइट के लिए। पर मैं यहाँ पर एक छोटी सी बॉटल में इसे ट्रांसफ़र कर रही हूँ ताकि मुझे आ, मेरे हेयर्स पे एप्लीकेशन के लिए थोड़ी सी इजी पड़े। सो गाइस प्लीज़ जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें। और आप वीडियोस तो देखते हो पर वीडियो को लाइक नहीं करते हो, तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें और अपने फैमिली एंड फ्रेंड्स के साथ ज़रूर शेयर करें। तो ये रेमेडी आप यूज़ करोगे तो आपके बाल बहुत फास्ट ग्रो करेंगे। और गाइस एक बात आप अच्छे से समझ लो, नेचुरल रेमेडीज़ थोड़ी स्लो होती है। मैं बार-बार मेरे हर वीडियोस पे आपको ये चीज़ समझाने की कोशिश करती हूँ कि नेचुरल चीज़ आपको भले लग सकती है कि डे वन पे हमें रिज़ल्ट नहीं मिला, क्योंकि ये नेचुरल रेमेडीज़ हैं, इनकी प्रोसेस थोड़ी स्लो होती है, पर ये आपको हंड्रेड परसेंट रिज़ल्ट देती है, वो भी आपके बाल को, आपके चेहरे को बिना नुकसान पहुंचाए। तो प्लीज़ आप नेचुरल चीज़ों का ज़्यादा से ज़्यादा यूज़ करो और अपने स्किन, हेयर एंड हेल्थ की केयर बहुत ही अच्छे नेचुरल तरीके से करो। तो आप देख सकते हो कि मैंने इसे एक छोटे से जार में ट्रांसफ़र कर लिया है। सो गाइस ये थी मेरी आज की वीडियो। आई होप आपको अच्छी लगी हो। So thanks for watching.